दोस्तों अगर आप भी YouTube क्विट कर चुके हो या YouTube छोड़ना चाहते हो तो प्लीज इस वीडियो को पूरा देख लेना ये एक motivational वीडियो है दोस्तों अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लोगे तो जरूर जरूर आप YouTube पर successful हो जाओगे हेलो दोस्तों मेरा नाम है मुहमत कैश्मनिहार और स्वागत है आपका हमारी इस YouTube चैनल पर दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको basic लिए ये बताने वाला हूँ कि आखिर क्या reason होते हैं जिसके वज़े से एक YouTuber YouTube को quit कर देता है और वो ठीक उसी समय छोडता है जब उसका चैनल ग्रो होने वाला होता है ये मैं अपने experience से बता रहा हूँ और आखिर वो ऐसा क्या करे जिससे उसको motivation मिलता रहे और वो regular अपनी वीडियो बनाता रहे और उसका चैनल कब ग्रो हो जाएगा तो चलिए दोस्तों बिन समय कवाई इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं और इस वीडियो को शुरू करते हैं तो दोस्तों actually में होता क्या है जब कोई भी यूट्यूबर अपनी यूट्यूब वीडियो अपलोड करता है तो उसके होते हैं zero subscribers उसके पास कोई भी audience नहीं होती है जो उसकी वीडियो को देखे और उसकी वीडियो पर audience retention आए उसकी वीडियो पर likes आए और यूट्यूब उसकी वीडियो को और भी ज़्य किया है और जब दिखता है यार इस वीडियो की growth हो रही है इस वीडियो को लोग पसंद कर रहे तो उस वीडियो को suggest करता है पर दोस्तों अगर आपकी 0 subscribers होते हैं तो यह सारी चीज़े पॉसीबल ही नहीं होती ऐसे case में क्या होता है दोस्तों वो यूट्यूबर अपनी वीडियो को WhatsApp पर शेयर करता है और Facebook पर शेयर करता है पर दोस्तों होता क्या है कि आपका जो content मान लिजे कि आपने जिस WhatsApp ग्रूप पर या जिस Facebook पेज पर या अपनी Facebook प्रोफाइल पर शेयर किया है वहां के लोगों को उस पर इंट्रेस्ट ही नहीं था और बस आपका मन रखने के लिए या अपने दोस्त की वीडियो देखने के लिए वीडियो खोल तो लिया और बीच में ही बंद करके चलेगा और आपका audience retention खराब हो गया जिससे अब आपकी वीडियो suggestion पर नहीं जाएगी तो दोस्तों जो beginner यूट्यूबर होते हैं वो दो म आना चाहता हूँ कि आपको patience रखना है वीडियो अपलोड करनी है डिमोटिवेट नहीं होना है डिप्रिशन में नहीं जाना है वीडियो अपलोड करते रहना है क्योंकि यूट्यूब दोस्तों एक ऐसा platform है एक बहुत बड़ा platform है जो ये तक चेक करता रहता है कि इस यूट्यूबर को इंतजार होता है कि कब उसकी वीडियो वाइरल होगी कब उसको basic subscribers मिल जाएंगे और उसको एक audience base मिल जाएगा जो उसकी हर वीडियो को watch करेगा सिर्फ और सिर्फ patience रखना है दोस्तों डिमोटिवेट नहीं होना है अगर आप लोगों को डिमोटिवेशन स बचना है तो दोस्तों आप काफी सारे यूट्यूब चैनल्स हैं मोटिवेशन के जिनको देख करके आप मोटिवेट हो सकते हो कि हमें patience रखना चाहिए हमें हार नहीं माननी चाहिए और दोस्तों मेरा तो पूरा चैनल ही यूट्यूबर्स के लिए एक मोटिवेशन का चैन है और आगे बढ़ना है अब बात बताता हूं दोस्तों कि आखिर आपकी वीडियो कब वाइरल होती है दोस्तों जब आपके पास एक भी सब्सक्राइबर्स नहीं होता है कोई भी आपका अपना परसनल वीवर नहीं होता है तो दोस्तों आपकी जो वीडियो होती है वो दोस्तों तो YouTube आपकी वीडियो को suggestion पर डालने लगता है मैंने अपने experience से देखा दोस्तों कि जिस वीडियो पर 15 व्यूज थे तीन से चार महिने बाद वो वीडियो Automatically suggestion पर जाने लगी उसके impressions बढ़ने लगे और उन वीडियो पर व्यूज आने लग गए अपने आप और subscribers भी बढ़ने लग गए तो दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना है कि एक time period लेकर की YouTube पर आना है कि मैंने आज YouTube चैनल शुरू किया और आज से लगतार एक साल तक मैं अपने इस चैनल पर मेहनत करता रहूंगा अगर मैंने एक जनवरी 2020 को अपना YouTube चैनल शुरू किया है तो एक जनवरी 2021 तक मैं मेहनत करता रहूंगा मुझे नहीं है मतलब कि zero views आ रहे हैं या zero likes है या zero subscribers है आखिर मैं किसी competition की exam की तयारी करता हूँ तो भी मैं एक साल मेहनत करता हूँ फिर उसके बाद जो तीन घंटे का exam होता है वो decide कर देता है कि एक साल की मेहनत सफल हुई या नहीं तो आप YouTube पर 2 दिन 10 दिन 15 दिन 20 दिन एक मेने वीडियो डाल करके आप decide कर लोगे कि आप fail हो गए हो ऐसा नहीं होता हर चीज समय मांगती है हर चीज patience मांगती है आपको धैरे रखते हुए YouTube पर वीडियो अपलोड करती रहनी है एक जनवरी 2021 को आपको देखना है कि हाँ मैं जहाँ पर था वहाँ से मैं आगे बढ़ पाया या नहीं मेरी growth कैसी हुई मुझे YouTube continue करना चाहिए या नहीं और दोस्तों मैं 100% guarantee लेता हूँ कि उस stage पर आप कभी YouTube कुट नहीं करोगे और बोलोगे यार मैंने तो zero से सुरू किया था आज मैं यहां तक पहुंचा हूँ थोड़ी और महनत कर लूँ शायद कहीं और पहुंच जाओं क्योंकि दोस्तों लोगों के एक लाग subscribers हो जाते है और उसके बाद एक हफते दो हफते एक महीने ये दो महीने में ही वो subscribers एक लाग से दो लाग हो जाते हैं बस आपको खुद को एक साल का टाइम देना है एक साल तक महनत कर दे हैं उसके बाद आपको अपना result खुद डिक्लेयर करना है कि आप पास हुए या फेल तो यह थी द मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए और जितना जाद जाद हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिए मुलकात होगी दोस्तों आप लोगों से अब मेरी अपनी अगली वीडियो में तब तक के लिए जैहीन वंदे मातरम